जो आदमी इतनी तीवड़ता और कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है, वो ऐसा इसले नहीं कर रहा है कि उसे फल नहीं चाहिए, प्रॉब्लम ये है, कि आपने कृष्ण की बात को राजा के सेवक के शब्दों में सुना है, आप जीवन में चाहे जो भी करना चाहें, आपके लक भगवत कीता में आ भगवान शुक्रिश्णा हमें फल की चिंदा छोड़कर कोशिश करते रहने का उपदेश देते हैं, पर मुझे काम करते जाना और नतीजों पर ध्यान ना देना बहुत जादा मुश्किल लगता है, और मैं जानना चाहती हूँ कि हम ये कैसे करें, बिन मैंने किसी भी शास्त्र को ठीक से नहीं पढ़ा है, ये दुर भागे पूण है, पर मुझे कहना पड़ेगा, मैंने गीता भी नहीं पड़ी है, पर हम जानते हैं कि क्रिष्ण के जीवन में ऐसा लोग सोचते हैं कि क्रिष्ण यानि मक्खन, लड़कियां और बांसुरी, पर आपको ये समझना चाहिए, ये सारी चीजें तब हुई जब वो 16 साल के थे, तो सोला के बाद उन्होंने एक बहुत ही कमिट्मेंट भरा जीवन जिया, उनका कमिट्मेंट था उस समय की राजनितिक प्रक्रिया और आध्यात्मिक प्रक्रिया को जोड़ना, क्योंकि उन्होंने देखा कि जब तक सत्ता पर बैठे हुए लोगों में, जीवन की एक बड़ी समझ नहीं पैदा होती, और वो अपनी पहचान में सभी को शामिल नहीं करते, ऐसे नहीं कि बस मेरा परिवार, मेरे बच्चे, मेरा पती, मेरी पत्नी और ये सब, जब तक आपके अपनी पहचान के समझ बड़ी नहीं हो जाती, सिर्व तभी आपको सत्ता की ताकत मिलनी चाहिए नहीं तो, ब्रष्टाचार होने लगेगा, लोग कहते हैं, सत्ता ब्रष्टाचार है, सत्ता ब्रष्टाचार नहीं है, सीमित पहचान भश्टाचार है उनको लगता है वो सही काम कर रहे हैं और वो हर समय भयाना काम कर रहे हैं क्योंकि उनकी पहचान इतनी छोटी है तो क्रश्ने से बदलने की कोशिश कर रहे थे ये उनके पूरे जीवन का मिशन था और वो हमेशा फल को पाने के लिए काम करते रहे जो आदमी इतनी तीवरता और कमिटमेंट के साथ काम कर रहा है वो ऐसा इसले नहीं कर रहा कि उसे फल नहीं चाहिए जाहिर है वो फल के लिए काम कर रहे है प्राब्लम ये है कि आपने कृष्ण की बात राजा के सेवक के शब्दों में सुनी हैं, और किसी ने आपको नहीं बताया, उन्होंने केवल अर्जुन से बात की, अर्जुन ने कभी नहीं बताया, वो उस घटना के बाद 36 साल और जीवित रहे, पर उन्होंने कभी कृष्णी की बताई वे बातों के बारे में एक जो कि राजा के एक सेवक थे, आपको राजा के सेवक के गुण को समझना चाहिए, वो बड़े भरोसे मंद होते हैं, देखिए, अगर आप मान लीजे, आपके पती या पतनी या बच्चों ने कुछ देखा, और वो आकर आपको बताएंगे, वो अपनी तरफ से कुछ मसाल जोड़ कर आपको बताएंगे, ऐसा होना हर इंसान के लिए स्वभाविक है, उनकी अपनी राएं, विचार, दूसरी चीज़ें अपने आप, उनकी बातों में शामिल हो जाएंगी, पर राजा का सेवक ट्रेंड होता है, कि वो कभी अपनी राएं न जोड़े, वरना उसका सिरकलम होगा, वो एक-एक शब्द वैसा ही दोहराएगा, जैसा कहा गया है, तो वो एक तरह के राचीन टेप रिकॉर्डर हैं, वो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, और बस राजा को बता रहे हैं, कृष्णी यह कह रहे हैं, पर कोई संदर प्रसंग नहीं है, जब दो लोगो के बीच बहुत गहरा संबंध होता है, तब बाते अलग तरह की होती हैं, अगर दो प्रेमी कुछ कर रहे हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं, तो शायद किसी को लगे वो लड़ रहे हैं, पर उनका लव अफेर चल रहा है, तो ये कृष्ण और अर्जुन के बीच एक ल जाने बिना संजे बता रहे हैं, और अब ये समझने के बाद, देखे, मूल रूप से बात बस इतनी सी है, आप जीवन में जो भी करना चाहते हैं, आपके लक्ष होते हैं, आप किस तरह के लक्ष बनाएंगे, अभी आप युनिवर्सिटी में हैं, आप किस तरह के लक्ष जितना आप पहले से जानते हैं, आप उसे थोड़ा बहुत बढ़ा चड़ा देंगे और सोचेंगे ये आपके जीवन का बढ़ा लक्ष है. आम तोर पर लोग इसे ambition कहते हैं, मैं इसे constipation कहता हूँ. क्योंकि आप जीवन को थोड़ा थोड़ा करके संभालने की कोशिश कर रहे हैं, बिल्कुल कब्स की तरह. अगर आपका एक लक्ष है, तो आपका लक्ष कोई बिल्कुल नई चीज नहीं हो सकता. आप जो पहले से जानते हैं, आपका लक्ष बस उसका एक बड़ा रूप होगा, है या नहीं? क्या आप कोई ऐसा लक्ष सोच सकते हैं, जिसके बारे में आप कुछ नहीं जानते? ये कैसे संभव होगा? तो वो क्या कह रहे हैं, समझेगा, कि आपने एक दिशा चुन ली है, लेकिन, आपको प्रॉसस को लेकर समर्पित होना पड़ेगा, वरना लक्ष केवल एक भ्रहम रह जाएगा, अगर आप, आप भी आप एक काम कीजे, ऐसा कीजे, बस ये वाली सांस मत लीजे, अगली वा बिना, आप लक्ष के बारे में भ्रहमित होने लगते हैं, ऐसे कैसे चलेगा, योग में हम इसे बहुत सरलता से कहते हैं, हम कहते हैं, अगर आपकी एक आँख लक्ष पर हो, तो रास्ता ढूनने के लिए बस एक ही आँख बचेगी, ऐसा करना बेकार है, बस, तो वो ये कह हैं कि लडाई में अगर आप सक्षम नहीं हैं, तो ऐसा नहीं है कि आपका इंक्रिमेंट या प्रोमोशन नहीं हो पाएगा, आप बस मार दिये जाएंगे, लडाई के बीच में अगर आप निकम्मे हैं, तो आपको लगता है, आप बस अपने मार्ग्स वगरा खोदेंगी, क्या आप बस अपने ग्रेट्स वगरा खोदेंगी, नहीं, आप उसी शाम गार दिये जाएंगे, तो क्रिश्न उन्हें बता रहे हैं, क्योंकि अर्जन बोल रहे हैं, मैं इन सभी लोगों को मार कर कैसे राजा बन जाओं, वो कहते हैं, आप अभी राजा बने नहीं हैं, आ आपको पहले इस आदमी को ठीक से तीर मारना होगा, वरना आप राजा नहीं, आजशाम आपको गार दिया जाएगा, क्रिश्न बस उन्हें यहीं बताने की कोशिश कर रहे हैं, क्या ये गलत है? तो पता है हर साल नवेंबर के महिने में हमारे यहां एक बिजनेस इवेंट होता है, तो पिछले साल भी 200 CEO आए थे, इस नवेंबर में भी यह होगा, और वो आते हैं देखते हैं कि कैसे ईशा फांडेशन बिना किसी अर्चन के चलता है, तरह तरह की गतिविदियां होती है सारे के सारे volunteers हैं, आपको पता है volunteer कौन होता है, वो जिसे काम की training नहीं दी गई होती है, वो बेहत dedicated हैं, पर उन्हें उस काम की training नहीं दी गई है, और आप उन्हें नौकरी से नहीं निकाल सकते क्योंकि वो volunteers हैं, अगर आपने उन्हें नौकरी दी होती है, आप उन्हें नि कर रहे हैं और आपका और्गनाइजेशन हमारी कंपनियों से बहतर काम कर रहा है यह कैसे हो रहा है मैंने का देखे आप सब लक्ष को लेकर डेडिकेटेड हैं यहां मैंने लगातार लोगों में यह भाव जगाया है कि आप पूरी तरह प्रॉसेस को लेकर समर्पित हों अभी कि आप जो कर रहे हैं उसे अच्छे से कीजीए उनमें से ज़्यादातर तो यह भी नहीं जानते कि मैं उन्हें कहा लेकर जा रहा हूं ठीक है वो बस किसी प्रॉजेक्ट पर काम कर रहे हैं उन्हें नहीं पता कि लक्ष क्या है मेरा लक्ष कोछ और है अगर मैं उन्हें पूरी भक्ति के भाव को लिए आप जो भी कर रहे हैं, आप अपने जीवन में कुछ भी महतुपूर्ण नहीं कर पाएंगे। चाहे आर्ट हो, म्यूजिक हो, आध्यात्म हो, राजनीती हो, बिजनस हो, कुछ भी ले लिजे। बिना उस प्रोसेस के प्रती समर्पित हुए, आप जो भी काम कर रहे हैं, आपको लगता है आप कुछ भी महतुपूर्ण कर सकते हैं। कृष्ण बस यही तो कह रहे हैं।